Hello students, welcome to Aligarh's number one commerce channel. तो बेटा आज हम देखेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है दी chi Square Test. तो Chi Square Test क्या होता है और इसको किस तरह से परफॉर्म किया जाता है, क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं Chi Square Test के कैलकुलेशन में, वो आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं। देखिए स्टूडेंट्स को मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं Chi Square Test का नाम सुनकर। तो आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं Chi Square Test से रिलेटेड एक बहुत ही आसान वीडियो, बहुत ही ईजी वे में हम समझेंगे कि Chi Square Test किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बेटा, जब भी हम इन टेस्ट्स की बात करते हैं तो ये दो कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं। पहले हमें मिलते हैं पैरामेट्रिक टेस्ट, फिर हमारे पास आते हैं नॉन पैरामेट्रिक। तो पैरामेट्रिक टेस्ट क्या होते हैं और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट क्या होते हैं, इनसे रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो बनाई जाएगी। फिलहाल आज हमारा जो फोकस रहेगा वो रहेगा Chi Square Test को समझने में। तो पैरामेट्रिक टेस्ट जो होते हैं वहाँ पर हम लोग कैलकुलेट करते हैं f test, t test और z test. तो ये डिफरेंट टाइप के टेस्ट हैं जो कंडक्ट किए जाते हैं जब हम पैरामेट्रिक की बात करते हैं। और अगर नॉन पैरामेट्रिक की आप बात करें तो यहाँ पर हमारा आता है Chi Square Test. अब ये हमारा Chi Square Test क्या है इसको समझ लेते हैं। देखिए ये जो Chi Square Test है ये कार्ल पियर्सन ने दिया था इन 1900s। और ये जो chi square है, जो वर्ड है, जो सबसे अजीब सा लग रहा है यहाँ पर सुनने में, ये क्या है? ये एक ग्रीक लेटर है काई, उसका हम स्क्वायर कर देते हैं तो इसको हम कहते हैं Chi square. और ये Chi Square Test हमें क्या बताता है? ये Chi Square Test हमें बताता है कि जो हमारी एक्सपेक्टेशन है और जो हमारी ऑब्जर्व्ड वैल्यू है उसके बीच में कोई ख़ास डिफरेंस तो नहीं है। यानी कि जो थ्योरी है और जो हमारी ऑब्जर्वेशन है इसमें कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस है या नहीं है। थ्योरी का मतलब हो गया कि क्या हमारी अजम्पशन है या फिर क्या हमारी हाइपोथेसिस है, तो जो हमारी अजम्पशन या हाइपोथेसिस है और जो एक्चुअल ऑब्जर्वेशन है उसमें कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस है या नहीं है, ये हम पता करते हैं Chi Square Test के थ्रू। अभी हमने यहाँ पर वर्ड यूज़ किए हैं थ्योरी, अजम्पशन, हाइपोथेसिस, ये सब क्या है इनको समझ लेते हैं। ये थोड़ा बेसिक था जो अभी हमने देखा कि भाई ये जो हमारा Chi Square Test है ये नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट में आता है और इसको किसने दिया था, कार्ल पियर्सन ने। ये काई जो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं ये ग्रीक लेटर है और इसको स्क्वायर कर दिया गया है और ये क्या बताता है कि जो हमारी थ्योरी है और जो हमारी ऑब्जर्वेशन है उसमें कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस है या नहीं है। तो आइए अब देख लेते हैं कि Chi Square Test को परफॉर्म करने के लिए आपको किन किन स्टेप्स को ध्यान में रखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले हमें फ्रेम करनी होती है एक नल हाइपोथेसिस। इस नल हाइपोथेसिस को आप एच नॉट से डिनोट करते हैं। ये नल हाइपोथेसिस क्या कहती है कि जो हमारी ऑब्जर्वेशन है और जो हमारी थ्योरी है उसके बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है ना। और इसी के साथ साथ फ्रेम हो जाती है एक ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस। इसको हम एच ए से डिनोट करते हैं और ये बताती है कि जो हमारी ऑब्जर्वेशन है और जो हमारी थ्योरी है उसमें एक सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या किया हमने, एक नल हाइपोथेसिस और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस डिफाइन कर दी। फिर हम आगे चलते हैं और यहाँ जो हम बार बार वर्ड यूज़ कर रहे हैं सिग्निफिकेंट, तो हम एक लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस यहाँ पर डिफाइन करते हैं। जनरली हम इसको रखते हैं फाइव परसेंट। आप डिफरेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे चेक कर सकते हैं अपनी हाइपोथेसिस को। और साथ में आती है degree of freedom, degree of freedom. ये डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है, अभी हम कैलकुलेशन के टाइम पर इसको देखेंगे। इसको कैलकुलेट करने का तरीका क्या होता है भाई, R minus one into C minus one. R और सी क्या है अभी हम समझेंगे थोड़ी देर में। और इतना करने के बाद फिर हम अपना सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। सॉल्यूशन में आप क्या फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ करेंगे इसको हमें देखना होगा। तो जब हम chi square की बात करते हैं तो chi square और यहाँ पर लिखा होता है सपोज इस तरह से, तो आपको इसको देख के घबराना नहीं है। ये क्या है, ये है लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, और ये जो हमने म्यू यहाँ पर लिया है ये है हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो इस तरह से लिखा भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता, तो ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है। सिर्फ मैंने लिख दिया है ताकि आपको पता रहे भाई ये क्या है। और यहाँ पे आएगा इक्वल्स टू, यानी कि chi square equals to summation observed minus expected frequency whole square upon E. क्या क्या बताया हमने आपको कि ई क्या है, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी, और ओ है ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी। दो चीजें हो गई। और ये जो ऑब्जर्व्ड वाली फ्रीक्वेंसी होती है ये क्वेश्चन में हमें गिवन होती है, तो इसका आपको कैलकुलेशन नहीं करना, ये ऑलरेडी गिवन होगी। और यहां पर जो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है इसको हम कैलकुलेट करते हैं, और ये जो हमारा chi square है इसको हम कहते हैं calculated value of chi square. ये हमने क्यों बताया, क्योंकि हम इसको बाद में कंपेयर करने वाले हैं टेबुलेटेड वैल्यू से। तो ये जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि खुद हम कैलकुलेट कर रहे हैं, तो क्या नाम दिया जाएगा, calculated value of chi square. Formula क्या बताया गया है, समेशन ऑफ ओ माइनस ई, यानी कि observe frequency minus expected frequency whole square upon E. E क्या है, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी। अब यहां पर ये जो हमारा ई है ये किस तरह से कैलकुलेट किया जाएगा, इसको भी आपको कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि ओ तो गिवन है। अब हम अगर ई की बात करते हैं तो ई को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है Row total into column total upon grand total. अब ये क्या है वैल्यूज, ये हम आपको जब बताएंगे जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फिलहाल आपको क्या करना है, फॉर्मूला समझ लेना है। क्या है formula? Row total into column total upon N. और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी आर और सी था, तो आर है नंबर ऑफ रोज, कि हमारा जो क्वेश्चन है उसमें नंबर ऑफ रोज कितनी है, और सी है नंबर ऑफ कॉलम। तो number of rows minus one जितना भी है into number of columns minus one करके कैलकुलेट की जाती है डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब आगे चलते हैं। जब आप इतना कर लेंगे उसके बाद हमने ये वैल्यू कैलकुलेट करनी है, और वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद जो भी हमारा chi square आएगा कैलकुलेटेड, उसको हम अब कंपेयर करके देखेंगे टेबुलेटेड वैल्यू से। तो कैलकुलेटेड chi square जो भी हमारा आया, और एक होगा टेबुलेटेड chi square. ये आप समझ सकते हैं कि भाई chi square की एक टेबल होती है, वहां से हमें एक वैल्यू कैलकुलेट करनी है या फिर वैल्यू फाइंड करनी है एक पर्टिकुलर लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस और डिग्री ऑफ फ्रीडम के साथ। उससे हम कंपेयर करके देखेंगे अपने रिजल्ट को, और क्या पता लगेगा कि अगर जो हमारी जो टेबुलेटेड वैल्यू है वो ज़्यादा है तो हम ये कहेंगे कि हमारी नल हाइपोथेसिस जो है वो सही थी, उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। नल हाइपोथेसिस जो हमने ली थी कि भाई कोई डिफरेंस नहीं है, वो बात बिल्कुल सही मानी जाएगी अगर टेबुलेटेड वैल्यू ज़्यादा है। लेकिन अगर कैलकुलेटेड वैल्यू ज़्यादा हो जाए तो हम ये कहेंगे कि नल हाइपोथेसिस इज रिजेक्टेड, यानी कि हमारी जो हाइपोथेसिस थी कि भाई कोई भी डिफरेंस नहीं है वो फेल हो जाएगा, उसको हम रिजेक्ट कर देंगे, और जो ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस लिया गया था उसको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। I hope इतनी बातें आपको समझ में आ रही हैं। ये सब कुछ स्टेप्स थे जो आपको याद रखने हैं जब हम कैलकुलेट करेंगे chi square या फिर हम परफॉर्म करेंगे chi square test. क्या क्या बताया गया? सबसे पहले नल हाइपोथेसिस और ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस आपको डिफाइन करनी है, फिर एक पर्टिकुलर लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे आपको उनको डिफाइन करना है। जनरली गिवन नहीं होता तो हम 5% रख लेते हैं। डिग्री ऑफ फ्रीडम किस तरह कैलकुलेट करना होता है, R minus one into C minus one, और ये जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है इसको हम डिनोट करते हैं म्यू से।
ऐसे वी कह सकते हैं आप, तो वी बना देंगे तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का ये सिंबल हो गया। फिर इसका फॉर्मूला क्या बताया गया है कि भाई summation of O minus E upon E, और ओ क्या है ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी, ई क्या है एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी, इसका स्क्वायर करना है आपको। ई कैसे कैलकुलेट करना है यहाँ पर रखने के लिए, तो row total into column total upon grand total, जिसको टोटल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी कहा जाएगा। और उसके बाद फाइनली आपको क्या करना है, कैलकुलेटेड वैल्यू को टेबुलेटेड वैल्यू से कंपेयर करके देखना है। अगर टेबुलेटेड वैल्यू ज़्यादा है तो हाइपोथेसिस एक्सेप्ट कर ली जाएगी, और अगर कैलकुलेटेड वैल्यू ज़्यादा है तो हाइपोथेसिस जो आपकी नल हाइपोथेसिस है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा और जो ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस ली गई थी उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। इसको समझने के लिए अब हमें कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे ताकि चीज़ बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो हम यहाँ पर कोशिश करेंगे दो क्वेश्चन सॉल्व करने की। एक क्वेश्चन करंट लेक्चर में रहेगा और दूसरे क्वेश्चन को जो है हम अलग लेक्चर में शूट करेंगे, अलग लेक्चर में रिकॉर्ड करेंगे, ताकि आप एक एक करके बहुत ही सुकून से दो क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँ। तो आइए देख लेते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है, in an anti malarial campaign in India quinine was administered to 500 persons out of a total population of 2000. The number of fever cases is shown in the table. तो ये बताया गया है कि जिन लोगों को क्यूनिन वाली वैक्सीन लगी उनको फीवर आया या नहीं आया। तो 2000 में से हमने 500 पर्सन्स को टेस्ट किया। तो यहाँ पर आप देखेंगे टोटल पॉपुलेशन 2000 है, जिसमें से जो हमने 500 को टेस्ट किया है क्यूनिन देकर, तो उसमें फीवर 20 लोगों को आया है और 480 को नहीं आया। और जिन लोगों को क्यूनिन नहीं लगी थी उसमें 100 लोगों को फीवर आया, 1400 को नहीं आया। तो अब हमें समझना यहाँ पर यह है, देखना यहाँ पर यह है कि भाई ये बताइए क्यूनिन वाली जो वैक्सीन है उसका कोई फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फ्रेम करेंगे अपनी नल हाइपोथेसिस, और इसमें हम क्या बताएंगे कि फ़ायदा नहीं हुआ, हमें उल्टा भागना है, ठीक है ना। तो क्या कहेंगे, फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसका मतलब quinine equals to not effective, सही है ना। तो हम क्या मान के चल रहे हैं कि क्यूनिन का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, और पूरा आप यहां पर लिख लें quinine equals to not effective in checking malaria.
ठीक है ना। और जो हमारी इसी के अकॉर्डिंग ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस बनेगी वो ये कहेगी कि भाई क्यूनिन जिन लोगों को लगी उनको फायदा हुआ, तो quinine is not equal to not effective in checking malaria. जब यहां पे हमने कहा not equal to not effective यानी कि फायदा हुआ, ठीक है ना। अब हम स्टार्ट करते हैं। अब सॉल्यूशन करने के लिए आपको क्या करना है कि भाई ये जो हमारे पास टेबल थी इस टेबल को यहाँ पर हमें दोबारा रिफ्रेम करना है। देखिए किस तरह से समझते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर एक कॉलम है देखिए ट्रीटमेंट के लिए, फिर है क्यूनिन, फिर है नो क्यूनिन। अब यहाँ पर आप देखिए ज़रा, इसके बाद जो हमें यहाँ पर और वैल्यूज़ लिखनी है तो फीवर, और फिर छोटा सा आपको एक गैप छोड़ना है, यहाँ पर कुछ लिखा जाएगा अभी देखेंगे, और यहाँ पर आ जाएगा नो फीवर, फिर आपको एक गैप यहाँ पर छोड़ना है और फिर आप लिखेंगे टोटल, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा ये गैप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ में बहुत ही काम की चीज़ लिखनी है। यहाँ पर हमें लिखना है ई। ई अभी आपको याद है ना, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करना था, तो वही यहाँ पर आएगा ई, ठीक है ना। मेरे पास जगह थोड़ी कम है इसलिए मैं सिर्फ ई लिख रहा हूँ, आप पूरा लिखेंगे एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी और ब्रैकेट में ई लिखिएगा, ठीक है ना। तो अब देखते हैं इस टेबल की जो वैल्यूज़ हैं उनको यहाँ पर हम लिख लेते हैं। तो क्या क्या हमारे पास है, देखिए ट्वेंटी और हंड्रेड और टोटल यहाँ पर हो रहा है वन ट्वेंटी। बिल्कुल आसान है, सॉल्यूशन चल रहा है, देखो कितना मज़ा आ रहा है, कुछ भी नहीं किया अभी आपने, एज इट इज़ लिख दिया सिर्फ जो कुछ था। फिर देखिए नो फीवर में फोर एट्टी, फोर्टीन हंड्रेड और वन डबल एट ज़ीरो, ये हो गया भाई। टोटल की तरफ आ जाइए, कितना है भाई फाइव हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड और टू थाउजेंड। अब यहाँ पर काम शुरू होता है कि भाई ये जो ई है ये किस तरह कैलकुलेट किया जाएगा, समझते हैं। तो ई के लिए आपको याद होगा एक फॉर्मूला बताया गया था, row total into column total upon N. अब समझिए भाई किस तरह इसको अप्लाई करना है। अब सपोज कीजिए मैं इस वाले सेल की बात कर रहा हूँ यहाँ पर कि यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी, तो हम इस तरह कर देते हैं कि भाई कॉलम नंबर वन, कॉलम नंबर टू, इसको हम कर देते हैं रो वन और रो टू। तो हम यहाँ पर कहेंगे ई वन वन, इसका मतलब ई वन वन इस वाले की बात हो रही है। क्या करना है समझिए। तो रो वन का टोटल, रो वन का टोटल ये रहा 500 इंटू कॉलम वन का टोटल ये रहा 120 upon grand total, grand total ये वाला कहेगा 2000 आ गया। समझ पा रहे हैं आप? इसी तरह से हम आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं ई वन टू के लिए। तो ई वन टू देखेंगे आप तो ई वन और टू इस वाले की बात हो रही है ना, वन टू। तो इसमें आप देखेंगे रो टोटल कितना है 500, कॉलम टोटल कितना है 1880 अपॉन ग्रैंड टोटल सेम रहेगा 2000। नेक्स्ट यहां पर देख लेते हैं ई टू वन के लिए। तो ई टू वन कौन सा आएगा, देखिए ई टू वन ये वाला हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें आप देखेंगे सेकंड रो का टोटल 1500, फर्स्ट कॉलम का टोटल ये आ गया 120 अपॉन 2000, एन है आपका। और फाइनली इसी तरह लास्ट में आप यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे ई टू टू, तो ई टू टू कितना हो जाएगा, यहाँ पर आप देखेंगे टू टू ये वाला है, तो इसका मतलब 1500 into one double eight zero upon two thousand. अब जल्दी से इन सभी वैल्यूज़ को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं भाई 500 into one twenty divided by two thousand, ये आ गया 30, ठीक है ना। इसी तरह इसकी बात कर लेते हैं, 500 into one double eight zero divided by two thousand, ये आ जाएगा 470। आगे चलते हैं, 1500 into one twenty divided by two thousand, ये आ जाएगा 90। और लास्ट में आप देखेंगे 1500 into one double eight zero divided by two thousand, ये बन जाएगा 1410। तो देखिए ये हमने कैलकुलेट कर ली हैं values of E. Expected values यहाँ जो हमने कैलकुलेट की हैं उनको रिस्पेक्टिव सेल्स में अब हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे ई वन वन, तो ई वन वन हो गया 30। फिर आप देखेंगे ई वन टू, तो ई वन टू ये वाला है 470। फिर आपको मिलता है ई टू वन नाइन्टी, ये हो जाएगा बेटा ई टू वन, और finally E two two one four one zero. तो ये आपने इस तरह से एक टेबल को फिल कर लिया है। अब हमें कैलकुलेट करनी है वैल्यू ऑफ chi square. इसके लिए क्या करना है, आगे चलते हैं, आप इसको नोट कर लीजिए।
तो चलिए बेटा आगे कंटिन्यू करते हैं और कैलकुलेट कर लेते हैं वैल्यू ऑफ chi square. तो देखिए chi square की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना है कि एक टेबल यहाँ पर बनानी होगी जिसमें आप लिखेंगे O यानी कि ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी, E यानी कि एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी, फिर आप वैल्यू कैलकुलेट करेंगे O minus E, then O minus E का स्क्वायर, और फाइनली जैसा आपको फॉर्मूला भी दिखाया गया था O minus E का स्क्वायर अपॉन E, ये वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है ना। तो चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। O आप देखेंगे क्वेश्चन में जो वैल्यूज गिवन है वही होती है ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी। आपको याद होगा हमने बताया था कि ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी वो होती है जो गिवन होती है क्वेश्चन में। तो आप देखेंगे 20, 100, 480 एंड 1400। टोटल वाली वैल्यूज़ को हम नहीं लिखते क्योंकि मेन जो वैल्यूज़ हैं वो ये वाली हैं, ठीक है ना। अब आप देखेंगे एक्सपेक्टेड वैल्यूज़, तो एक्सपेक्टेड वैल्यूज़ ये हैं जो हमने कैलकुलेट की हैं, 30, 90, 470 एंड 1410। अब हमें क्या करना है, value of O minus E, तो O minus E आ गया माइनस का 10, then plus 10, then again plus 10, then minus 10। ये आ गई value of O minus E. अब आपको करना है इसका स्क्वायर, 100, 100, 100 और 100, सही है ना। अब हमें इन वैल्यूज़ को डिवाइड करना है ई से, तो बन जाएगा O minus E का होल स्क्वायर अपॉन ई। तो चलिए देखते हैं क्या क्या वैल्यूज़ आ रही हैं। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आपको मिलेगी 100 upon 30 which is equal to 3.33। आगे चलते हैं 100 अपॉन 90, 1.11, फिर आगे चलते हैं देखिए 100 अपॉन 470, ये हो गया 0.21 और फाइनली 100 अपॉन 1410 वैल्यू आती है 0.70। और आपको याद होगा फॉर्मूला कह रहा था समेशन ऑफ, यहाँ पे देखेंगे एक बार, chi square का फॉर्मूला कह रहा था summation of O minus E का होल स्क्वायर अपॉन ई। इसका मतलब ये जो वैल्यू है इसका अब आपको सम करना है। और स्टार्टिंग में मुझे ऐसा याद सा आ रहा है कि शायद ये लाइन जो है वो यहाँ तक हो गई है, तो आप इसको ठीक कर लीजिएगा, क्योंकि हमें क्या करना है, ये जो होल वैल्यू है इसका सम करना है। तो इसका यहाँ पर आपको सम कर लेना है और बेटा सम करने के बाद ये वैल्यू बनेगी 4.72। ये है हमारी calculated value of chi square. I hope आपको इतनी बात समझ में आ रही है कि हमने कैलकुलेटेड वैल्यू को किस तरह से यहाँ पर फाइंड किया है, जो आ रही है 4.72। तो कैलकुलेटेड वैल्यू तो हमें मिल गई, अब हमें चाहिए टेबुलेटेड वैल्यू। तो आप देखेंगे भाई टेबुलर वैल्यू के लिए सबसे पहले हमें चाहिए डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको बताया गया था R minus one into C minus one. R क्या है, नंबर ऑफ रोज। तो हम देखेंगे हमारे पास इस क्वेश्चन में दो रो हैं, वन और टू, ठीक है ना, यानी कि टू माइनस वन, और यहाँ पर आप आ जाइए, दो ही कॉलम है हमारे पास, वन और टू, टू माइनस वन, तो ये हो गया वन इंटू वन, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम आपका हो गया वन, ठीक है ना। अब क्या करना है, अब हमें चाहिए लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, जो हमने रखा है फाइव परसेंट। तो अब आपको यहां पर देखिए दो बात मिल सकती हैं, या तो क्वेश्चन में ही एक टेबुलर वैल्यू गिवन होगी, कुछ इस तरह से लिखा होगा, इस टाइप से एक वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन होगी, और अगर गिवन नहीं है तो फिर आपको जो chi square वैल्यू है वो टेबल में देखनी होगी। टेबल में किस तरह नजर आएगी आपको स्क्रीन पर देखिए, मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस और डिग्री ऑफ फ्रीडम के हिसाब से हमारी वैल्यू होनी चाहिए 3.84। तो हमारे पास फिलहाल दोनों वैल्यूज आ चुकी हैं। कैलकुलेटेड वैल्यू है 4.72 और टेबुलर वैल्यू है 3.84। अब हमें कंपेयर करके देखना होगा। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि 4.72 और 3.84 में ये वैल्यू बड़ी है, इसका मतलब कैलकुलेटेड वैल्यू ज़्यादा आ गई। तो जब भी हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू ज़्यादा आ जाएगी तो हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं our null hypothesis is rejected. तो जब ये रिजेक्ट हो गई तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस है वो एक्सेप्ट की जाएगी।
और इसको एक्सेप्ट करने का मतलब क्या हुआ, therefore we can say that quinine is effective in checking malaria. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से chi square test परफॉर्म किया जाता है। और अगर आपको समझ में आ गया है प्रॉपरली, पूरे नोट्स बनाइए, इस क्वेश्चन को कीजिए। अगर कोई पॉइंट ऐसा है जो समझ में नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर दें ताकि वो लोग भी इससे कुछ बेनिफिट ड्राइव कर पाएँ। और ये जो आज हमने क्वेश्चन किया है ना, इसमें हमारी नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो गई, तो हम इसके साथ साथ एक क्वेश्चन और करेंगे, जैसे मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा था, तो एक अलग वीडियो ज़रूर बनेगी आप लोगों के लिए जिसमें हम एक क्वेश्चन और करेंगे और उसमें देखेंगे कि हमारी नल हाइपोथेसिस एक्सेप्ट किस तरह होगी। आई होप आपको समझ आया होगा। जो हमने आज ये वीडियो देखी है, जो यहाँ पर हमने लेक्चर देखा है chi square test से रिलेटेड, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई बेटा तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.